हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HSE study guide में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेडिएशन सेफ डिस्टेंस कैलकुलेशंस के बारे में। यानी कि जब भी आप radiography एक्टिविटी करते हो तो उस वक्त जो भी रेडिएशंस बाहर निकलते हैं उस रेडिएशन से बचने के लिए हमें कितने डिस्टेंस पर बैरिगेशंस करना चाहिए, आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि radiography एक्टिविटी के ऊपर मैंने पहले ही एक वीडियो बनाया है, जिसमें मैंने आपको उसमें बताया था कि radiography क्या होता है, आइसोटोप क्या होता है, रेडियो एक्टिविटी क्या होती है, कंट्रोल एरिया क्या होता है, गीजर मीटर क्या होता है, डीके चार्ट क्या होता है, सेफ्टी डिवाइसेस क्या होती है, उसकी HSE रिक्वायरमेंट्स क्या है और radiography के हजार्ड्स और उसके कंट्रोल मेजर्स क्या है। इन सारी चीज़ों के बारे में मैंने उस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी दी है। तो अगर आप वो भी वीडियो देखना चाहते हो तो उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाकर उसको देख सकते हो। चलिए समझते हैं कि ये जो रेडिएशंस होते हैं उसका मेजरिंग यूनिट क्या है। तो उसका मेजरिंग यूनिट है माइक्रोसीवर्ट और मिलीरेम। और ये जो सीवर्ट है ये होता है gray multiply by quality factor यानी कि क्यूएफ। तो आपको ये समझना है कि ग्रे यानी कि क्या होता है, अमाउंट ऑफ रेडिएशंस होता है जो डिपॉजिट होता है पर केजी ऑफ एब्जॉर्बर के ऊपर वन जूल ऑफ एनर्जी। और ये क्वालिटी फैक्टर क्या होता है कि रेडिएशन की जो भी क्वांटिटी होती है उसकी वजह से कितनी डिग्री बायोलॉजिकल डैमेज होता है वो यानी कि उसका क्वालिटी फैक्टर होता है। आपको और एक बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है कि ये जो क्वालिटी फैक्टर है, जैसे कि गैमा रेज और एक्स रेज का जो भी क्वालिटी फैक्टर है वो होता है वन। तो ये बात आपको नोट करके रखनी है, यानी कि गैमा रेज और एक्स रेज का क्वालिटी फैक्टर कितना होता है, वो होता है वन। और सीवर्ट यानी कि gray multiply by quality factor. तो ये जो मेजरिंग नोट है वो आपको ध्यान में रखना है। चलिए अब हम जानते हैं कि radiography एक्टिविटी के दौरान जो भी सोर्स का आप इस्तेमाल करते हो तो उस सोर्स का एक मीटर डिस्टेंस पर कितना डोज रेट है, यानी कि उसका आउटपुट कितना है, वो अब हम समझते हैं। तो कोबाल्ट सिक्सटी का एक मीटर पर डोज रेट होता है थर्टीन मिलीग्रे पर हवर पर क्यूरी। वैसे ही इरिडियम वन नाइन्टी टू का होता है four point eight milligray per hour per curie. और वाई बी वन सिक्स नाइन का होता है one point two five milligray per hour per curie. यानी कि इससे हमें ये पता चल गया कि एक क्यूरी का जो भी सोर्स है उससे एक मीटर डिस्टेंस पर कितना डोज रेट है वो हमें इसमें पता चल गया। आपको एक बात यहाँ पर समझनी है कि जो भी डोज रेट होता है उसकी मैक्सिमम अलाउेबल जो रेंज होती है फॉर the बैरिगेशंस वो होती है seven point five microsievert per hour. यह आपको ध्यान में रखना है।
चलिए अब देखते हैं कि ये जो रेडिएशंस का सेफ डिस्टेंस कैलकुलेशन है, ये कैलकुलेशन हम किस फार्मूले की मदद से निकालने वाले हैं। तो उसके लिए आपको inverse square law आपको पता होना चाहिए। तो ये जो सेफ डिस्टेंस है ये हम inverse square law की मदद से निकालने वाले हैं। और inverse square law क्या है, तो D one square multiply by R one is equal to D two square multiply by R two. इसमें डी वन जो है वो है ओरिजिनल डिस्टेंस और आर वन जो है वो है ओरिजिनल डोज रेट और डी टू जो है वो है रिक्वायर्ड डिस्टेंस और are to जो है वो है रिक्वायर्ड डोज रेट। तो इस फार्मूले को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, D two is equal to under root D one square multiply by R one divided by R two. चलिए अब जानते हैं कि इरिडियम 192 जो radioactive isotope है उसको पर क्यूरी के बारे में, यानी कि उसका जो डोज रेट है एक मीटर डिस्टेंस पर वो है 4.8 मिलीग्रे पर हवर पर क्यूरी। लेकिन ये जो वैल्यू है ये है यूनिट ग्रे में, और जैसे कि इसके पहले हमने देखा था कि रेडिएशन का जो यूनिट होता है यानी कि उसका डोज का जो यूनिट होता है वो होता है sievert is equal to gray multiply by quality factor. अब इस फार्मूले में हम इस वैल्यू को पुटअप करते हैं तो क्या हो जाएगा, sievert is equal to gray multiply by quality factor. तो ये हो जाएगा 4.8 milli sievert per hour per curie multiply by 1। अब ये 1 क्या है, तो 1 जो है ये क्वालिटी फैक्टर है। जैसा कि इसके पहले मैंने बताया था कि जो भी गैमा रेज होती है और एक्स रेज होती है उसका क्वालिटी फैक्टर होता है 1। अब हम इसको माइक्रो सीवर्ट में कन्वर्ट करते हैं तो वो हो जाएगा 4.8 microsievert per hour per curie multiply by 1000। तो ये कैसे आया, तो आपको ये समझना है कि 1 milli is equal to 1000 micro होता है। तो यहाँ पर हमने मिली को कन्वर्ट किया माइक्रो में, तो इसके लिए हमने इसको 1000 से मल्टीप्लाई बाय किया है। अब हमें इसमें ये पता चल गया कि इरिडियम 192 पर क्यूरी का जो रेट है वो है 4.8 माइक्रोसीवर्ट पर हवर पर क्यूरी मल्टीप्लाई बाय 1000। अब ये एक क्यूरी का हो गया। अब हम उसी radioactive isotope का यानी कि उस सोर्स का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन उसका जो क्यूरी है वो बढ़ाते हैं और वो क्यूरी रखते हैं 20 क्यूरी। तो उसका डोज रेट यानी कि उसका जो आर वन एक मीटर डिस्टेंस पर कितना हो जाएगा वो देखते हैं। तो यहाँ पर हमने क्यूरी बढ़ा दिया है। तो ये जो वैल्यू है ये है इरिडियम 192 की पर क्यूरी की। अब उसी को हम 20 क्यूरी में कन्वर्ट करते हैं तो सिंपली हमें इस वैल्यू को 20 क्यूरी से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तब हमें इरिडियम 192 की 20 क्यूरी की वैल्यू मिल जाएगी। तो वो हो जाएगी 4.8 microsievert per hour per curie multiply by 1000 multiply by 20 curie. तो उसका रिजल्ट आएगा 96,000 माइक्रोसीवर्ट पर हवर।
यानी कि रेडियो एक्टिव जो आइसोटोप है, जो इरिडियम 192 है, वो अगर 20 क्यूरी रहता है तो उसका जो डोज रेट है, जो वैल्यू है, वो एक मीटर डिस्टेंस पर वो हो जाएगी 96,000 माइक्रोसीवर्ट पर हवर। अब हमें यहाँ पर 20 क्यूरी का आर वन और डी वन पता चल गया है, यानी कि एक मीटर डिस्टेंस पर 20 क्यूरी का जो डोज रेट है वो होता है 96,000 माइक्रोसीवर्ट पर हवर। अब हम देखते हैं कि ये जो डोज रेट है, जैसे कि इसके पहले हमने देखा था कि मैक्सिमम अलाउेबल जो डोज रेट होता है फॉर द बैरिगेशन वो होता है 7.5 माइक्रोसीवर्ट पर हवर। तो अब हमें यहाँ पर इसका सेफ डिस्टेंस कैलकुलेट करना है, यानी कि इसका डी टू कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर हमें तीन बातें पता चल गई। यहाँ पर हमें पता चल गया कि आर वन जो है वो है 96,000 माइक्रोसीवर्ट पर हवर। फिर हमें पता चल गया कि are to जो है वो है 7.5 माइक्रोसीवर्ट पर हवर। और फिर पता चल गया कि डी वन जो है वो है 1 मीटर। और यहाँ पर हमें डी टू कैलकुलेट करना है, यानी कि सेफ डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। यहाँ पर आपको ये चीज़ समझनी है कि जो इरिडियम 192 है, यानी कि radioactive isotopes है, वो हमने 20 क्यूरी का सेट किया, यानी कि 20 क्यूरी में हम उसकी radiography कर रहे हैं। तो एक मीटर डिस्टेंस पर उसका जो डोज रेट है वो होता है 96,000 माइक्रोसीवर्ट पर हवर, यानी कि इसका जो डोज रेट है वो बहुत ही ज़्यादा है। और जैसे कि हमने इसके पहले देखा था कि मैक्सिमम अलाउेबल जो डोज रेट होता है बैरिगेशन के लिए वो होता है 7.5 माइक्रोसीवर्ट पर हवर। अब हमें एक मीटर का तो पता चल गया कि एक मीटर में इसका इतना डोज रेट है, लेकिन हमें क्या कैलकुलेट करना है कि जो 7.5 माइक्रोसीवर्ट पर हवर जो डोज रेट है, उतना जो डोज रेट है वो कितने डिस्टेंस तक आएगा वो हमें यहाँ पर कैलकुलेट करना है, यानी कि उसका डी टू हमें यहाँ पर कैलकुलेट करना है। जैसे कि इसके पहले हमने फार्मूला देखा था inverse square law, जो फार्मूला है D two is equal to under root D one square multiply by R one divided by R two. अब हम इसमें ये जो सारी वैल्यू है ये पुटअप करते हैं और देखते हैं कि हमें सेफ डिस्टेंस कितना मिलता है। तो ये हो जाएगा D two is equal to under root one square multiply by 96,000 microsievert per hour divided by 7.5 microsievert per hour. इसका अगर हम कैलकुलेशन करेंगे तो हमें रिजल्ट मिलेगा D two is equal to twenty five point three under root twenty. और दोबारा अगर हम इसका कैलकुलेशन करते हैं तो हमें रिजल्ट मिलेगा 113.14 मीटर, यानी कि इसका जो सेफ डिस्टेंस है वो हमें मिल जाता है 113.14 मीटर। यानी कि इसमें हमें ये पता चल गया कि अगर हम 113.14 मीटर डिस्टेंस पर अगर बैरिगेशंस करते हैं तो वो सेफ बैरिगेशंस हो जाएगा, और वहाँ पर अगर हम रीडिंग लेंगे तो वहाँ पर डोज रेट आएगा वो रहेगा 7.5 माइक्रोसीवर्ट पर हवर, जो कि मैक्सिमम अलाउेबल डोज रेट है बैरिगेशन के लिए।
चलिए और एक एग्जांपल लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। कंसीडर करते हैं कि हमें एक टैंक है, उसके अंदर radiography करनी है और उस radiography के दौरान हम जो सोर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी कि जो radioactive isotope है वो है कोबाल्ट 60। और कोबाल्ट 60 का अगर डोज रेट एक क्यूरी है एक मीटर डिस्टेंस पर, तो उसकी वैल्यू आती है 13 मिलीग्रे पर हवर पर क्यूरी, जैसा कि इसके पहले हमने देखा था। लेकिन ये जो वैल्यू है ये है यूनिट ग्रे में। अब इसको हमें सीवर्ट में कन्वर्ट करना है। तो सीवर्ट का हमने फार्मूला देखा था कि sievert is equal to gray multiply by quality factor, तो वो हो जाएगा sievert is equal to 13 milli sievert per hour per curie multiply by 1। और ये 1 कैसे आया, तो ये क्वालिटी फैक्टर है। जैसा कि इसके पहले हमने देखा था कि जो क्वालिटी फैक्टर है वो एक्सरे का और गैमा रेस का वो होता है 1। अब इसको हम माइक्रोसीवर्ट में कन्वर्ट करते हैं तो वो वैल्यू हो जाएगी 13 microsievert per hour per curie multiply by 1000। तो यहाँ पर ये 1000 कैसे आया, तो 1 milli is equal to 1000 micro होता है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर हमें एक क्यूरी की एक मीटर डिस्टेंस पर माइक्रोसीवर्ट की जो वैल्यू मिली है वो है 13 microsievert per hour per curie multiply by 1000। अब हम इसकी क्यूरी बढ़ा लेते हैं और देखते हैं कि 20 क्यूरी में इस कोबाल्ट 60 की कितनी वैल्यू आती है। तो डोज रेट जो है इसका आर वन एक मीटर डिस्टेंस पर वो हो जाएगा 13 microsievert per hour per curie multiply by 1000 multiply by 20 curie. और ये 20 क्यूरी कैसे आया, क्योंकि यहाँ पर हमने क्यूरी बढ़ा दी है। तो इसका जो रिजल्ट आएगा वो रहेगा 2,60,000 माइक्रोसीवर्ट पर हवर। यानी कि उसका अगर डोज रेट 20 क्यूरी है एक मीटर डिस्टेंस पर, तो वो वैल्यू हो जाएगी 2,60,000 माइक्रोसीवर्ट पर हवर। अब देखते हैं कि इसका जो डोज रेट है यानी कि आर टू वो है 7.5 माइक्रोसीवर्ट पर हवर, जो मैक्सिमम अलावेबल डोज रेट है फॉर द बैरिगेशन। तो इतने डोज रेट में कितना सेफ डिस्टेंस निकलेगा वो हमें यहाँ पर कैलकुलेट करना है, यानी कि यहाँ पर हमें डी टू कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पर हमें तीन बातें पता चल गई। फर्स्ट है आर वन, वो है 2,60,000 माइक्रोसीवर्ट पर हवर। Are to है 7.5 माइक्रोसीवर्ट पर हवर। डी वन है 1 मीटर और यहाँ पर हमें डी टू जो है यानी कि सेफ डिस्टेंस जो है वो कैलकुलेट करना है। तो जैसे कि हमारा फार्मूला है D two is equal to under root D one square multiply by R one divided by R two. तो ये जो वैल्यू है ये हम इसमें पुटअप करते हैं और देखते हैं कि हमें क्या आंसर मिलता है। तो इसका अगर हम कैलकुलेशन करेंगे तो हमें वैल्यू मिल जाएगी 41.6 अंडर रूट 20 और बाद में अगर हम इसका कैलकुलेशन करते हैं तो हमें डिस्टेंस मिल जाएगा 186.04 मीटर। इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो सेफ डिस्टेंस है वो है 186.04 मीटर, यानी कि इतने डिस्टेंस पर हमें बैरिगेशन करना है।
तो दोस्तों यहाँ पर हमने दो एग्जाम्पल लिए हैं और जिसमें हमने रेडिएशन सेफ डिस्टेंस कैलकुलेट किया है। अगर आपको ये जो दो एग्जाम्पल है वो अच्छे से समझ में आ गए होंगे तो मैं आपको और एक एग्जाम्पल देता हूँ और उसका जो आंसर है वो आप कमेंट्स में लिखिए कि इसकी वैल्यू क्या आती है। उससे आपका ये एक्सरसाइज भी हो जाएगा कि हम सेफ डिस्टेंस कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल है कि वाई बी वन सिक्सटी नाइन का radioactive isotope अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो एक मीटर डिस्टेंस पर उसका जो डोज रेट आता है वो होता है 1.25 मिलीग्रे पर आवर पर क्यूरी। और आपको इसमें कैलकुलेट करना है कि इसका डी टू कितना आएगा, यानी कि इसका सेफ डिस्टेंस कितना आएगा, वो भी माइक्रोसीवर्ट पर आवर में। उम्मीद करता हूँ कि इसका जो आंसर है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आएगा और वो जो आंसर है वो आप कमेंट में लिख सकते हो। उससे मुझे ये पता चल जाएगा कि कितने लोगों को ये जो एग्जाम्पल है ये अच्छे से समझ में आए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल गया होगा कि किस तरह हमने रेडिएशन सेफ डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।